शाम की चाय के साथ ये छोटे वाले समोसे और हरी चटनी हो तो चाय पीने में एक अलग ही मज़ा आ जाता है ना। Hello everyone, welcome back to my channel. कल मैंने बनाए थे Mini samosa घर पे pehli baar। समोसा बनाने में एक्सपर्ट मैं भी नहीं हूँ, मैंने रेसिपी देख के बनाए थे। तो आ जाओ बताती हूँ कैसे बनाए थे। सबसे पहले लिया है मैदा, उसमें डाले हैं अजवाइन, फिर डाला है उसमें मैंने घी और अच्छे से मैदे को गूंद लेना है। मैदा ना ज़्यादा टाइट गूंदना है ना ज़्यादा ढीला गूंदना है, मीडियम गूंदना है। तो मैदा मैंने गूंद लिया है और साइड रख दिया है। उसके बाद मैंने आलू भी उबालने के लिए रख दिए थे, आलू उबल के मेरे रेडी है। फिर लेना है यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, उसको अच्छे से कूटना है। तो चार पांच मैंने लहसुन लिए हैं और एक छोटा सा पीस मैंने अदरक का लिया है और एक ली है मैंने हरी मिर्च, उसको अच्छे से मैंने कूट लिया है। ये तीनों चीज़ कूट के रेडी है। फिर कढ़ाई में तेल डाला है और सबसे पहले मैंने मटर डाली है, जिससे कि मटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और कचर कचर ना आए वो खाते हुए समोसे में, इसीलिए। फिर डाल दिया है मैंने लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का मिक्सचर, वो डाल के अच्छे से इसको ना मींज लेना है, जिससे कि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए मटर। फिर डालना है इसमें धनिया, साबुत धनिया मैंने डाला है एक चम्मच के बराबर ये धनिया डाला है मैंने इसमें। फिर उसके बाद डाला है मैंने जीरा पाउडर, ये घर पे ही पिसा है हमने जीरा पाउडर, तो घर का है, होममेड जीरा पाउडर है ये। फिर उसके बाद सारे आलू डाल देने हैं जो बॉइल्ड आलू थे हमारे। आप लोगों को जिस जितना समोसे बनाने हैं उस हिसाब से आप आलू डाल सकते हो। मुझे बीस पच्चीस के अराउंड बनाने थे तो मैंने इसलिए इतने आलू लिए हैं। और अच्छे से उसको मटर के साथ मिक्स कर देना है। फिर मसाले डालने हैं, स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, मिर्च डालिएगा, वो आप पे डिपेंड है कि चटपटा खाना है या ठीक ठीक खाना है। फिर उसके बाद डाला है मैंने यहाँ पे हींग, फिर डाला है चाट मसाला, क्योंकि चाट मसाले से एक टेस्ट अलग ही आ जाता है, चटपटा हो जाता है थोड़ा सा, तो डाल दिया है इसमें चाट मसाला। फिर डाला है इसमें थोड़ा सा मैंने मैगी मसाला, इससे भी थोड़ा स्वाद अच्छा आता है। मैगी मसाला डाल दिया है यहाँ पे। मैं और मेरी भाभी ये मिलके बना रहे थे, तो मेरी भाभी डाल रही है सारी चीज़ें और मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। फिर डाला है भर भर के धनिया, क्योंकि धनिया से तो चार चांद ही लग जाते हैं, आप लोगों को पता है हर खाने में। मसाला बन के रेडी है, आटा यहाँ पे गूंद गया है। अब आती है बेलने की बारी। सच में मसाले से ना बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी, बहुत टेस्टी खुशबू आ रही थी, मन कर रहा था मैं ऐसे ही खा जाऊँ, और थोड़ा सा मैंने ऐसे ही खा लिया था। फिर यहाँ पे मेरी भाभी बेलने लगी इसको, मेरी भाभी अच्छे से बेल रही है। ये भी ठीक ठीक बेलना है, ना ज़्यादा पतला बेलना है ना ज़्यादा मोटा बेलना है, बराबर बेलना है कि मतलब फटे ना, जो भी हो ठीक ठीक हो। फिर बीच में एक ऐसे कट मारना है। ये हमें भी नहीं आता था भरना, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हुई है हमें इसको भरने में, क्योंकि फर्स्ट टाइम बना रहे हैं हम लोग समोसा। चिपक रहा था, आलू नहीं जा रहा था, कभी पतला हो जा रहा था। बहुत ज़्यादा मुसीबतों के बाद बड़ी मुश्किल से हमारे यहाँ पे समोसे बन के रेडी थे। हमने देखी वीडियो में कि कैसे कर रहे हैं, अच्छे से एक एक कमियाँ देखी कि हमारी क्या क्या कमी हो रही है। फिर वो ठीक करने के बाद बड़ी मुश्किल से एक समोसा बन के रेडी था। ये देखो अब वो कैसे बना है ना, वो मैं दिखाती हूँ। मेरी भाभी ने एक ट्रिक निकाली है। ऐसे इसमें देखो मसाला डालना है, और साइड से ना इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ये मुझे भी बहुत ज़्यादा ईजी ट्रिक लगी है यार, आप लोग भी कर सकते हो, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। कम से कम हमें आधा घंटा लगा है इतनी मेहनत करने के लिए, हमसे हो ही नहीं रहा था वो। फिर मेरी भाभी ने कहा, रुको यार, इस तरीके से करते हैं। दो तीन रेसिपी देखने के बाद फिर हमारे देखो यहाँ पे समोसे बन के रेडी हैं। बिल्कुल परफेक्ट तो नहीं है क्योंकि हम परफेक्ट नहीं है यार ठीक ठीक बने हैं। बाकी तो अभी दो तीन बार और बनाएँगे तो अच्छे से हाथ बैठ जाएगा इसमें। समोसे यहाँ पे बन के हमारे रेडी हैं। अब इसको ना आप फ्रिज में भी रख सकते हो दो तीन दिन के लिए। जब आपका मन चाहेगा तो आप अच्छे से इसको फ्राई कर सकते हो, पर दो तीन दिन से ज़्यादा नहीं, क्योंकि गर्मियाँ चल रही है, ख़राब हो जाएगा, स्मेल आनी शुरू हो जाएगी ना, क्योंकि मसाला पका हुआ है। फिर तेल डाला है हमने और उसमें सारे समोसे डाल दिए फ्राई होने के लिए और धीमी आंच पे पकाना है। ये मैंने रेसिपी में देखा था, उन्होंने कहा था कि धीमी आंच पे पकाना है, वरना ना ये अच्छे से पकेंगे नहीं, बुलबुले से उठ जाएँगे इसमें। बट मैंने ना इसको पूरा धीमी आंच पे पकाया अच्छे से, समोसे सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे, बट अंदर से ना थोड़े थोड़े से वो हो गए थे, वो कच्चे से जैसे अंदर से ना पके ना हो। ऐसा क्यों हुआ है मुझे नहीं पता, अगर आप लोगों को पता है तो मुझे ज़रूर बताना कि मैंने क्या गलती करी है। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना।